हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है कोई सा भी मोबाइल, चाहे कोई सी भी कंपनी का हो, एम आई, ओप्पो, वीवो, तो आप उसमें Screenshot Kaise Le सकते हैं। ये तरीका हर मोबाइल में काम करेगा, चाहे आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो। इसमें आपको सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। यहाँ पे प्ले स्टोर में जाइए, यहाँ पे आपको सर्च करना है स्क्रीनशॉट। आप ऊपर की तरफ स्क्रीनशॉट सर्च करोगे तो आपके पास ये पेज आएगा। यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट टच वाला जो एप्लीकेशन मिल रहा है, आपको इसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो हम इसको इंस्टॉल करते हैं। ये सबसे सिंपल, इजी और सबसे सिक्योर एप्लीकेशन है, इसलिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये इंस्टॉल हो चुका है और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन आ चुका है। आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये हल्का सा वेट ले सकता है और आपके पास कुछ इस तरीके का पेज आएगा। तो आपको नीचे की तरफ से ओके कर देना है। ऊपर आपको दिखाई देगा स्टार्ट कैप्चर मॉनिटरिंग सर्विस, आपको इस पर टच करना है। अलाउ करने को कहता है तो अलाउ कर दीजिए। यहाँ पे कहेगा डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स, आप इसे अनेबल कर दीजिए। फिर आप इसे बैक कर दीजिए और यहाँ पे नीचे स्टार्ट नाउ करने को कहता है तो स्टार्ट नाउ कर दीजिए और आपका काम हो चुका है। यहाँ पे आपको एक छोटा सा कैमरा बना हुआ मिल जाएगा, बिल्कुल सेम टू सेम। इससे आप अपने किसी भी फ़ोन में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे कि हम व्हाट्सएप ओपन करते हैं, हम इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे हम इस आइकन पे टच करेंगे इस तरीके से और हमारा स्क्रीनशॉट हो जाएगा। ऊपर की तरफ से हमें नोटिफिकेशन भी आ चुका है कि हमारा जो स्क्रीनशॉट है वो सेव हो चुका है। हम इसको ओपन भी कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।